Hello everyone, welcome to recipes by Farida. अभी बारिश का सीज़न चल रहा है तो कॉर्न तो बहुत ही ज़्यादा अच्छे मिलते हैं। हम इसे सेक के खाते, बॉईल करके खाते, कई बार इसकी हम चाट भी बना लेते हैं। पर आपने कभी कॉर्न को इस तरह से खाया है? जो बिल्कुल ज़ीरो ऑयल रेसिपी है, हाई प्रोटीन है और फुल ऑफ वेजिटेबल भी है और बिल्कुल फटाफट से 10 मिनट में बन भी जाती है। तो आइए उसकी प्रोसेस देख लेते हैं। इसके लिए अमेरिकन कॉर्न के दाने को इस तरह से मैं चॉप कर रही हूँ। अगर आपके पास चॉपर नहीं है तो आप इसको ग्रेट भी कर सकते हो। इसकी हमें पेस्ट नहीं बनानी है, इस तरह से थोड़ा सा मोटा मोटा ही हमें इसको चॉप करना है। आप ये प्रोसेस ग्राइंडर में भी कर सकते हो। एक बोल में बारीक कटी हुई कैबेज, कैप्सिकम, गाजर और प्याज ऐड कर लेंगे। यहाँ पे हमें सारी वेजिटेबल को बिल्कुल बारीक बारीक की कट करना है। स्वाद अनुसार नमक और ब्लैक पेपर पाउडर ऐड कर लेंगे और जो हमने कॉर्न को चॉप किया था वो ऐड कर लेंगे। यहाँ पे हम कोई भी आटा, सूजी, बेसन कुछ भी ऐड नहीं करने वाले हैं। मसाला कर लेते हैं। धनिया जीरा पाउडर, हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, बारीक कटी हुई हरी मिर्च और बारीक कटा हुआ धनिया ऐड कर लेंगे। मैंने यहाँ पे अदरक और लहसुन ऐड नहीं किया है, आप चाहे तो वो भी ऐड कर सकते हो। और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप और भी कोई वेजिटेबल ऐड करना चाहो तो इसमें आप ऐड कर सकते हो। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। जैसे मैंने बताया कि हम बाइंडिंग में कोई भी आटा वगैरह यूज़ नहीं कर रहे हैं, तो हम यहाँ पे अंडा का इस्तेमाल करने वाले हैं। यहाँ पे मैंने तीन अंडे को अच्छे से फेंट लिया था, वो इसमें हमें ऐड करना है। इससे अच्छे से बाइंडिंग आ जाएगा। ये देखिए, इस तरह की कंसिस्टेंसी चाहिए। अगर आपको ऐसा लगता है कि इसमें अंडे का प्रपोर्शन कम लग रहा है तो आप एक अंडा और भी ऐड कर सकते हो, पर मेक श्योर कि आप इसी तरह का टेक्सचर होना चाहिए। अगर अंडे की मात्रा कम होगी तो इसमें बाइंडिंग नहीं आएगा और प्रॉपर शेप नहीं आएगा। appam मोल्ड को ऑयल से ग्रीस कर लेंगे और बनाया हुआ मिक्सचर appam मोल्ड में फिल कर लेंगे। ये बिल्कुल ज़ीरो ऑयल रेसिपी है, हाई प्रोटीन है और फुल ऑफ वेजिटेबल भी है। और मज़े की बात यह है कि ये फटाफट से 10 मिनट में बन भी जाती है। लीड लगा के मीडियम फ्लेम पे थोड़ी देर के लिए कुक कर लेंगे। एक तरफ से अच्छे से कुक हो गए, आप देख सकते हो कि गोल्डन कलर आ गया है। इसे फ्लिप कर लेते हैं। ये देखिए कितना इजीली इसको हम फ्लिप कर सकते हैं।
और लीड लगा के दूसरी तरफ से भी कुक कर लेंगे। इसे आप ब्रेकफास्ट में भी बना सकते हो, बच्चों के टिफ़िन बॉक्स में भी दे सकते हो। अगर आप डाइट कर रहे हो, वेट लॉस कर रहे हो तो भी आपके लिए ये परफेक्ट रेसिपी है। ज़ीरो ऑयल और full of fibre, zero oil, high protein और फुल ऑफ वेजिटेबल। गर्मा गर्म कॉर्न appam बन के रेडी हो गया है। आई होप आपको मेरी आज की रेसिपी पसंद आई होगी और पसंद आई है तो लाइक एंड कमेंट ज़रूर से करना। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।